नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत करते हैं Job Alert Guru में। आज का हमारा वीडियो बेरोजगारी भत्ता 2019 से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी और उन पॉइंट्स के बारे में बताएंगे। जैसे एक नंबर पॉइंट हो गया आय प्रमाण पत्र किसका और किसके नाम से बनेगा। दूसरा हो गया छात्रवृत्ति वालों को कितने रुपए मिलते हैं या नहीं मिलते हैं बेरोजगारी भत्ते के लिए। तीसरा हो गया आधार कार्ड, भामाशाह कार्ड जरूरी है क्या बेरोजगारी भत्ते के लिए। और चार नंबर हो गया बेरोजगारी भत्ता 2019 कितने साल तक मिलता है, या फिर बेरोजगारी भत्ता होता है वो एक स्टूडेंट को या फिर एक बेरोजगार को कितने साल तक मिलता है। उसके बाद में हम आपको बताएंगे पहले भरा हुआ एक फरवरी से पहले भरा हुआ फॉर्म है तो क्या उनको दोबारा भरना होगा या फिर उनको भी पैंतीस सौ रुपये मिलेंगे, इसके बारे में डिटेल में बताएंगे। उसके बाद में हम बात करेंगे बेरोजगारी भत्ता 2019 का फॉर्म भरने के लिए डिग्री होना जरूरी है, क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएट होना जरूरी है। अगर किसी की ग्रेजुएट डिग्री किसी की अपेयरिंग है, फाइनल में है, क्या वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इन सभी पॉइंट्स के बारे में आपको डिटेल में बताया जाएगा, तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो आइए दोस्तों, आज का बेरोजगारी भत्ता 2019 के महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर हम चर्चा करेंगे। बेरोजगारी भत्ते संबंधित सर्वर है वो डाउन है, इसलिए थोड़े वेबसाइट में दिक्कत हो रही है, ओपन नहीं हो रही है। जैसे ही सर्वर फ्री होगा तो वेबसाइट ओपन हो जाएगी। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें, बेरोजगारी भत्ता 2019 पाने के लिए आपके पास इनकम सर्टिफिकेट होना जरूरी है। पहले अगर 2017-18 में अगर कोई भी बेरोजगार बेरोजगारी भत्ते के लिए अप्लाई करता था तो उसको इनकम सर्टिफिकेट आय प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं रहती थी। अगर 2019 में कोई बेरोजगारी भत्ते के लिए अप्लाई करता है तो उसको आय प्रमाण पत्र की जरूरत रहेगी। अब आय प्रमाण पत्र बनता किसका है, जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, पिता, माता, पति, पत्नी या फिर संरक्षक या फिर स्वयं जो खुद बेरोजगारी भत्ते के लिए अप्लाई कर रहा है उसके नाम से बनेगा। आय प्रमाण पत्र उसका बनता है जिसका राशन कार्ड बना हुआ है, भामाशाह कार्ड बना हुआ है, जो अपने परिवार अपने माता पिता से अलग है, उसी के नाम से आय प्रमाण पत्र बनेगा। आय प्रमाण पत्र खासकर उसी का बनता है जो परिवार का मुखिया होता है। आय प्रमाण पत्र बनाने के लिए सभी कॉलम, सभी जो ये रिक्त स्थान दिए गए हैं ये भरना जरूरी है। और आय प्रमाण पत्र है वो आप अपनी तहसील से बनवा सकते हैं। अगर आप इसे फॉर्मेट को डाउनलोड करना चाहते हैं या प्रिंट करना चाहते हैं तो मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, डायरेक्ट वहां से डाउनलोड कर आप इसे प्रिंट कर सकते हैं। जिस परिवार में आयकर दाता हैं, जो इनकम टैक्स देते हैं या फिर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, उनको बेरोजगारी भत्ता नहीं मिलेगा।
क्योंकि बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए वार्षिक आय है वो दो लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर किसी परिवार की वार्षिक आय दो लाख रुपए से ज़्यादा है तो वो बेरोजगारी भत्ते के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए सभी APL, BPL, OBC, SC, ST, general सभी बेरोजगार अप्लाई कर सकते हैं। बेरोजगारी भत्ता 2019 महिलाओं के लिए पैंतीस सौ रुपये और पुरुष के लिए तीन हज़ार रुपये एक मार्च 2019 से पेमेंट होना शुरू हो जाएगा। अब हम बात करते हैं दो नंबर पॉइंट पर, जिन विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति मिलती है या फिर जिन्होंने छात्रवृत्ति ले ली है, क्या वो बेरोजगारी भत्ते के लिए अप्लाई कर सकते हैं? क्या उनको बेरोजगारी भत्ता मिलेगा? दोस्तों, उनको बेरोजगारी भत्ता नहीं मिलेगा। जिन विद्यार्थियों ने छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई किया है वो नियमित रूप से अध्ययनरत है तो वो बेरोजगारी भत्ते के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन उनको बेरोजगारी भत्ता है वो नहीं दिया जाएगा, क्योंकि राजस्थान गवर्नमेंट के रूल के अनुसार आप एक सेशन में सिर्फ एक ही योजना का लाभ ले सकते हैं। चाहे तो आप बेरोजगारी भत्ते का लाभ लो या फिर छात्रवृत्ति का लाभ लो। छात्रवृत्ति में भी आप एक सेशन में सिर्फ एक ही छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट पर, बेरोजगारी भत्ता 2019 के लिए आधार कार्ड व भामाशाह कार्ड जरूरी है क्या? दोस्तों, बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए आपके पास भामाशाह कार्ड होना जरूरी है। अगर आपके पास भामाशाह कार्ड या फिर भामाशाह कार्ड की जो स्लिप होती है अगर वो नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे, इसलिए आपके पास भामाशाह कार्ड होना जरूरी है। और बेरोजगारी भत्ते के लिए एक ही बार रजिस्ट्रेशन होता है, बार बार रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन किया है, मान लीजिए किसी ने 2016, 17, 18 में अगर रजिस्ट्रेशन किया है तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके वही रहेंगे। तो महिला या पुरुष पूर्व में बेरोजगारी भत्ता प्राप्त कर सकते हैं, वो दोबारा से फॉर्म अब अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि राजस्थान गवर्नमेंट के रूल के अनुसार बेरोजगारी भत्ता है वो बेरोजगार को सिर्फ दो वर्ष तक दिया जाता है। अगर किसी को एक वर्ष तक मिला हुआ है या फिर कितने भी महीने मिला हुआ है, अगर उनको दो वर्ष तक नहीं मिला हुआ है तो वो अप्लाई कर सकता है। लेकिन अगर किसी बेरोजगार को दो वर्ष तक मिला हुआ है तो वो दोबारा से अप्लाई नहीं कर सकता है। अब हम बात करते हैं बेरोजगारी भत्ता 2019 में क्या एज में छूट दी जाएगी। दोस्तों, बेरोजगारी भत्ता अप्लाई करने के लिए एज में किसी प्रकार की छूट नहीं दी जाती है। आयु अगर सामान्य वर्ग से है तो उसकी 21 से 30 वर्ष तक होनी चाहिए। अगर एस सी एस टी अगर महिला है तो उसकी 21 से 35 वर्ष होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट पर, पहले भरा हुआ, मान लीजिए अगर किसी ने 2019 में जनवरी या फिर फरवरी में फॉर्म भरा है, उनको भी दोबारा फॉर्म भरना होगा क्या? दोस्तों, उनको फॉर्म दोबारा से नहीं भरना है।
अगर किसी ने 2019 में फॉर्म अप्लाई किया है तो उनको दोबारा से फॉर्म नहीं भरना है। उनके लिए भी यही नियम लागू होगा कि महिला को पैंतीस सौ रुपये और पुरुष को तीन हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। अगर किसी महिला या फिर पुरुष ने 2019 में बेरोजगारी भत्ता 2019 के लिए फॉर्म भरा है तो वो दोबारा फॉर्म ना भरे, उनका वही फॉर्म मान्य हो जाएगा। अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट पर, स्नातक अगर किसी की चल रही है, अपेयरिंग है तो क्या अप्लाई कर सकते हैं? दोस्तों जिनकी डिग्री कंप्लीट नहीं हुई है, जिनकी स्नातक डिग्री कंप्लीट नहीं है, वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बेरोजगारी भत्ता 2019 के लिए मिनिमम जो क्वालिफिकेशन रखी गई है वो स्नातक रखी गई है। जिनकी स्नातक कंप्लीट है वो बेरोजगारी भत्ता 2019 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे और हम बात करें तो राजस्थान बेरोजगारी भत्ता 2019 पाने के लिए अभ्यर्थी राजस्थान का होना जरूरी है, मूल निवासी राजस्थान का होना जरूरी है। बेरोजगारी भत्ता 2019 की राशि सिर्फ ई अकाउंट में आएगी, इसलिए अभ्यर्थी का एसबीआई बैंक में अकाउंट होना जरूरी है। और महिलाओं के लिए मूल निवास प्रमाण पत्र है वो ससुराल का माना जाएगा। अगर किसी महिला की शादी अदर स्टेट में हो गई है तो उनका अदर स्टेट का ही मूल निवासी मानी जाएगी। बेरोजगारी भत्ता 2019 के लिए आगे और हम बात करें तो क्या ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद में आपको हार्ड कॉपी है वो कार्यालय में जाकर जमा करवानी होगी या नहीं करवानी होगी? बेरोजगारी भत्ता 2019 का फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद में डिस्ट्रिक्ट लेवल रोजगार कार्यालय में आपको किसी प्रकार की हार्ड कॉपी जमा नहीं करवानी होगी। अगर आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे गए में अगर किसी प्रकार का ऑब्जेक्शन होगा तो आपको ईमेल और मैसेज दोनों के माध्यम से सूचित किया जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो में बेरोजगारी भत्ता 2019 का ऑनलाइन फॉर्म भरकर आपको दिखाया जाएगा, आपको बताया जाएगा। दोस्तों ये तो था आज का हमारा वीडियो बेरोजगारी भत्ता 2019 के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, महत्वपूर्ण जानकारियां। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आपके समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल विचार है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।